तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज की इस क्लास को और इन दिनों में हम लोग सीख रहे हैं अपोस्कल्स क्रीड, प्रेशितांस अपतांगिकार, प्रेरितों का विश्वास और आज इसी के अंतरगत हम लोग साथवी क्लास कर रहे हैं और यह सेवन्थ क्लास एक बड़े सुन्दर से टॉपिक को ले करके हैं और आप में से जो लोग सीक्विन्शेली फॉलो करते आ रहे हैं उनको अंदाज भी होगा कि आज हम कौन से शब्द पर मनन करने जा रहे हैं तो आरम का जो वाक्या है हम लोगों का जो विश्वास प्रगट करने का होता है वो यूँ है मैं विश्वास करता हूँ सर्व शक्तिमान परमेश्वर पिता पर जो स्वर्ग और पृत्वी का सिरजन हार है और उसके एक लौते पुत्र हमारे प्रभू एशू मसी पर अब यहां तक की study हो चुकी है तो अगला शब्द जो आ रहा है वो है एकलोते पुत्र हमारे प्रभु येशु मसी पर जो पवित्र आत्मा से देहधारी होकर आज हम इस फ्रेज पर इस वाक्य पर या इन शब्दों पर मनन करेंगे कि पवित्र आत्मा से प्रभु येशु देधारी हो रहे है हमने पिछली बार प्रभु येशु को देखा प्रभु येशु कौन है कौन है कौन है लेकिन आज हम उस बात पर गौर करेंगे कि वह परमे और ये transition कैसा possible हुआ, वो जो वच्चन था, वो वच्चन देहधारी हुआ, ये परिवर्तन कैसे हुआ, तो Bible बता रही है, पवित्र आत्मा से देहधारी हुआ, देखिए मैं आज का जो मनन का विशह है, वो पवित्र आत्मा का study नहीं ले रहा हूँ, ये एक बहुत ही बड़ विशह है, फिर भी यदि आप जानना ही चाहते हैं कि पवित्र आत्मा क्या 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 करता है, तो मैं बड़ी तेजी से आपके सामने कुछ वच्चन रेफरेंसे संदर्ब पढ़ देता हूँ, और ये list पढ़कर बताने से पूर्व मैं आपको बताना चाहूंगा, कि बहु सामने कुछ लोग ऐसे कह रहे थे कि I will tell you what is holy spirit और उसके बाद वो शुरू करते हैं, it is power and मैं कह देता हूँ नहीं, ऐसा नहीं है, सबसे पहले तो प्रशन पूछने वाले को मैं समझाता हूँ कि आप प्रशन गलत कर रहे हैं, what is holy spirit बोलने की बजाए आपने पूछना चाहि पवित्रातमा क्या है, यह प्रशन गलत होता है, पवित्रातमा कौन है, जब हम कौन है कहते हैं तो हमारे अंदाज में आता है कि हम किसी व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं, और वैसे ही अगर हम उसको इस तरीके से address करें कि it is power क्योंकि साधरण णता होता क्या है लोगों को मालूम है जब पवित्र आत्मा अंदर आता है तो बड़ी ताकत आ जाती है और फिर हम बड़े-बड़े काम करने लगते हैं ये पवित्र आत्मा की सेवकाईयों में से एक प्रतीशत की बात हो गई यानि हम पवित्र आत्मा को कितना कम जानते हैं ऐसा सोची अगर आप वेवल उसे एक सामर्थ समझते हैं जिससे बड़े-बड़े काम होते हो तो अपने मन में इस बात को जान करके रखिए कि आज हम उस परमेश और पवित्र आत्मा की और देख रहे हैं जो एक वेक्ति है और वो देह धारण करवा देने का या प्राण देने का या जीवन देने की सामर्थ रखता है पर ये जीवन देने की सामर्थ के अलावा अगर आप यहना रचिसू समाचार के सोलवे अध्याय में देखे तो वहाँ पर लिखा है बड़े स्पष्ट आठवे वचन में कि पवित्र आत्मा संसार को उसके पाप के विशे में और धार्मिक्ता के फिर तीतुस के तीसरे अध्याय के पाँचवे वचन में आपको मिलेगा कि पवित्र आत्मा हमें नया बनाता है कल तक हम जो थे उससे भी नया और आज जो हूँ कल में उससे भी नया बनूँगा तो ये कैसे बनना संभव होता है वो पवित्र आत्मा के द्वारा संभव हो पाता है यदि यहना के ही मैं सोलव अध्याय के चौधे वचन को देखूँ तो पता लगता है कि प्रभू येश्यू के विशह में मुझे वो गवाईयां बताता है और प्रभू येश्यू की महीमा को देखने के लिए मेरी साहता करता है लूका के चौधे अध्याय पहले करना पड़ता है और फिर हम आगे बढ़ सकते हैं मतलब हमारी तरक्की वाली एक्जाम में हमारे आगे आगे चलने वाला पवित्रा आत्मा होता है और यदि रूमियों के पांचवे अध्या सोले वचन में देखे तो महां पता लगेगा वो हमें शुद्ध करता है वो हमें ध भरता है और भरता चला जाता है यहुदा पहला दिहाए 20 वचन में लिखा है वो हमें प्रार्थ न करना सिखाता है रोमियों आठ सोला में लिखाता है कि वो हमें गवाही देने के लिए साहयता करता है गलातियों के पांचवेद्ध है 22 और 23 वचन में हम लोगों को आत्मा क फल क्या है और एक लंबी सूची वहाँ पर प्रेमानन नेल दीरज भलाई विश्वास कृपा नमरत और सहीं हम दिखती है और फे साथ ही साथ पवित्रा आत्मा के वर्दान भी होते है और पहला कुरंती उसके बारवे अध्याय में वहाँ पर भी हमको उसकी एक सूची मिल ज जाती है प्रीरतों के काम 10-37 में आप देखेंगे सेवकाई के लिए पवित्रा आत्मा का अभी शेक भी पवित्रा आत्मा करता है और तीतुस के तीसरे अध्या पांचे बचन में लगता है कि हमें धो धो करके वो शुद्ध करता चला जाता है एक और बड़ी इंपॉर्ट जो पवित्रा आत्मा करता है और आज कर रहा है और करना चाहिए वो इफीसियों 4-3 उसमें मिलता है कि हमें एक ता को लाता है आज कलीसिया में इस बात की बहुत जरूत है और सिर्फ कलीसिया में नहीं मैं समचता हूँ परिवारों में भी जो टूटापन है अगर वो जु होना चाहिए परिवार के लोगों में वो यूनिटी के वल पवित्रा आत्मा के द्वारा मिलती है ऐसा बाइबल हम को बताता है दूसरा कुरंथी के पहले अध्याए बाई से वचन में लिखा है कि हमारे आगे में मतलब हविश्य में हम लोगों का पुनुरुथान होगा इस को वो निश्चे देता है मतलब गैरंटी करके दे रहा है कि उध्धार के बाद में तुम लोगों का रिजरेक्शन होने वाला है पुनुरुथान होने वाला है इफीसियों का पहला अध्याए और तेरवे वच्चन में बहुत सारी स्वर्गी आशिशें लिखी है उसमें से एक खास बात वहां पर लिखी हुई है कि छुटकारे के दिन के लिए हम पर च्छाप जो पड़ी है वो पवित्रा आत्मा के द्वारा पड़ी है और रुमियों आट ग्यारा में लिखे है कि हमारे मरन हार देहे में वो परिवर्तन लेकर के आता है पहला कुरंती और दूसर परमेश्वर हमको दे रहा है उससे प्रगट करके वो बताता है रुमियों आठ नौ पहला कुरंती तीन और सोला में भी यह लिखाए कि हमारी देह जो है वो मंदिर है और इसमें परमेश्वर का आत्मा निवास करता है कितनी अद्बूत बात है और हम परमेश्वर के आत्म को स्टडी मैटर न बनाते हुए उसको अपने अंदर बुला लें और पवित्र आत्मा हमसे बाते भी करता है पहला कुरंती बारवे अर्दिहाई में इस बात का है और बहुत सारे रेफरेंस हैं कि पवित्र आत्मा बोलता है और इसके बाद में हम देखते हैं कि वो उसी के द्वारा हमें आजादी मिलती है दूसरा कुरिंती तीन अट्रा में लिखाए कि वो हमें परिवर्तित करता है और गलातियों चार छे में लिखा है कि अब्बा याने हम परमेश्वर को पिता कहके कैसे पुकार सकते हैं ये भी परमेश्वर का आत्मा पुवित्रा आत्मा ही हमें प्रदान कर रहा है और गलातियों के पांच वद्या पांच वचन में वो हमें धैरिय सिखाता है और मांगी गई बातों के लिए और उस दिन के लिए जो आने वाला है बड़े धीरत से हम लोग रहा देख सकते हैं गलातियों 6-8 में ही लिखा है कि वो हमें अनंत काल के जीवन की तरफ ले करके जाता है और इफीसियों 2-18 में लिखा है कि पवित्रा आत्मा हमें परमेश्वर के समीप ले आता या परमेश्वर तक हम लोगों को पहुँचा देता है और इसके साथ में परमेश्वर के छुपी हुई बातों के लिए हमारी आँखों के परदे को वो हटाता है इफीसियों में भी इस बात का बरणन है और यदि आप सूची बहुत लंबी है मैंने भी केवर आधी ही पड़ा हूँ पहला पत्रस पहला अध्याए 12 वच्चन में की प्रचार करने के लिए भी जो सामर्थ लगती है स्वर्गिय समझदारी और बुद्धी लगती है वो भी पवित्र आत्मा हमें प्रदान करता है पवित्र आत्मा हमें ठेरे नहीं रहने देता है दूसरा पत्रस पहले अध्याय में त्रतित दिन मानो धक्का देता है। आगे बढ़ाता है। और पवित्रा आत्मा हमें सांत वना भी देता है, पवित्रा आत्मा हमें शांती प्रदान करता है, प्रेज़ितों के काम उसका 9 वाध ध्याई का 31 वाध चन, प्रेज़ितों के काम उसके 20 वाध ध्याई में लिखा है, कि वो चर्च में, मतलब कलीसिया में सेवकों को तयार कर उनका अभिशेक करता है और उसके बाद उनको सेवकाई के लिए भेज़ता है। हूँ कि पवित्र आत्मा का एक कार्य ये है कि वो जीवन देता है और वो ही जीवन आज हमें मिल सकता है लेकिन वही जीवन देने वाले ने वच्चन को देहधारण करा करके सामने ले आया है तो आज हम पवित्र आत्मा की उस बात पर मनन करने जा रहे हैं एक बड़ी दुख और वच्छन बाटने का मुझे मौका मिला और परमेश्वर के बहुत से सेवकों ने इस बात को सुना सभास हमापत हो जाने के बाद बहुत सारे पास्टर्स को प्रशनते हैं और वे आकर के मुझसे बात कर रहे थे और परमिश्वर का आत्मा उनको अंसर्स दे रहा था लेकिन कुछ एक छोटा सा ग्रूप था यहने तीन लोगों का ग्रूप था जो बाजू में रुख गया और फिर बाद में मेरे से मिलके अकेले में मिलके मुझसे पूछ रहे थे कि ब्रदर एक बाद बताईए वो धीरे बूल रहे थे ब्रदर आपसे एक बाद पुछना है मैंने कहा क्या बाद पुछना चाहते हो बोले ब्रदर आप विश्वास करते हो क्या कि येश्व मसी सच मुच में पवितर आत्मा से देधारन किया होगा रोना आजाता है कभी-कभी हम लोग जब इस प्रकार की बातें मसी विश्वासियों के बीच में चर्चा में सुनते हैं लेकिन बाद में मुझे पता चला कि मसी लोगों में भी ऐसे कल्टिस्ट गुस आए हैं जो लोगों के विश्वास को डामाडोल कर दे रहे हैं मनुष्य की बुद्धी के आधार पर वे ये कहकर के प्रगट करना चाहते हैं कि संतान उत्पन हो ही कैसे सकती है जब कि कोई पती और पत्नी मेले नहीं है जब हस्बेंड वाइफ साथ में नहीं आए हैं तो कैसे हो सकता है और लोगों के मन में भ्रम डाल देते हैं बिलकुल उसी तरीके से जैसे अधन की बारी में उत्पती तीन में शैतान ने डाला था और बाइबल इसलिए कहती है कि अंद के दिनों में जूटे शिक्षक खड़े हो जाएंगे अच्छे अच्छों को भर्मा देंगे विश्वास से बहका देंगे और इसलिए इस विशै पर जबकि ये हमारा बेसिक फेथ स्टेट्मेंट है हम लोग हर बार जब आराधना के लिए कत्र होते हैं ये वाक्ये बोलते हैं कि मैं उस प्रभु येश्यू पर विश्वास करता हूँ जो पवित्र आत्मा से देधारी हुआ है प्रभु येश्यू मसी के उस पवित्र जनम को मैं विश्वास करता हूँ ये बोलता हूँ लेकिन अगर मन में मेरे पीछे अगर चार शंका की बातें उठती हैं तो मेरा मसी जीवन किस काम का और इसलिए इस बात को आज थोड़ा ध्यान से समझेंगे कि प्रभु येश्यू का पवित्र आत्मा के द्वारा देधारन होने का क्या आर्थ होता है मतिरची सूसमाचार और उसका पहला ध्याय और उसके अठारवे वचन में पहली बार इसका जिकर होता है यहाँ पर लिखा है इश्यू मसी का जनम इस प्रकार से हुआ कि जब उसकी माता मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके एकठा होने से पहले ही वह पवित्र आत्मा की और से गर्भवती पाई गई बहुत स्पष्ट लिख दिया गया है कि मरियम अपने माईके में है और यूसुफ अपने घर में है अभी केवल इनकी मंगनी हुई है अभी इन लोगों ने साथ में रहना शुरू नहीं किया है लेकिन बाईबल बहुत स्पष्ट बताती है कि उनके इकत्र होने से पहले ही वह पवित्र आत्मा के द्वारा गर्भवती होती है बाइबल का ये statement बहुत स्पष्ट हम लोगों को कह रहा है कि प्रभु येशु का जनम पवित्रा आत्मा के द्वारा हुआ है और देखिए आगे यूसुफ परेशान है अब ये बात बढ़ी है फैली है यूसुफ तक पहुंची है और यूसुफ अपने मन में एक शंका को ला रहा था और उसे चुपचाप से त्याग देने की सोच रहा था बीसमें बच्चन में देखिए क्या लिखा है प्रभु का एक स्वर्दूत उसको स्वपन में दिखाई दे करके कहता है हे यूसुफ एक जनरल स्टेटमेंट नहीं है एक स्वर्दूत आया है और उसका नाम लेकर के उसके स्वपन में उसको ये कहता है डारेक्ट संबोधन कर रहा है हे यूसुफ उसके बाद में उसका डेजिगनेशन देखिए कैसे उठाता है दाओद की संथान पता नहीं इससे पहले यूसुफ को किसे ने दाओद की संथान बोला होगा क्या लेकिन दाओद की संथान ये एक खास डेजिगनेशन है जो मसी के आने के पहले दिया जाना था या मसी के लिए है दाओद की संथान और किसी के लिए नहीं यहाँ पर लिखा है हे युसुफ दाउद की संतान अर्थात प्रभु येशु के बारे में आप कोई बात करने वाला है और वहाँ पर लिखा है हे युसुफ दाउद की संतान तेरे मन की शंका क्या है? वो बोल रहा है तू अपनी पत्नी मरियम को अपने घर लाने से मत डर परमेश्वर हमारे मन की सारी शंकाओं को जानता है हिचकी चाहट को जानता है डर को जानता है चाहे वो मन के अंदर गहरे हो वो जानता है वो नाम लेकर के आता है और वो कहता है मुझ से और आप से भी आज परमेश्व और इसी तरीके से हमारे डाउट्स को निकालता है यदि आज की तारीक में भी आपके मन में डाउट है कि क्या प्रभु येश्यू कई नाजायस तो नहीं ऐसे शब्द चर्च में भी इस्तमाल किये कुछ लोगों ने पूछते समय भी इस्तमाल किये इसलिए मैंने ये बोला लेकिन ध्यान रखिएगा ऐसा शब्द विचार में भी मताने दीजिए पवित्र आत्मा के द्वारा प्रभु येश्यू का जन्म होता है अब वो स्वर्गदूत बोल रहा है हे योसुफ दाउत की संतान अपनी पत्नी मर्यम को अपने घर में लाने से मट डर क्योंकि दा रीजन इस मैं परमेश्वर जब पूछ के आया हूँ परमेश्वर की और से आया हूँ तुझको बताने के लिए आया हूँ कि जो मर्यम के गर्भ में है वहाँ पवित्र आत्मा की और से है एकदम स्पष्ट बता दिया और ये भी बता दिया कि जब वो जनेगी तो पुत्र को जनेगी और जब वो पुत्र को जनेगी तो तु उसका नाम यहोश्वा रखना हिंदी बाइबल में इश्व रखना लिखा है उद्धार करता जनम के पहले से यूस्व को परमेश्वर ने स्वरगदूत के द्वारा उसके स्वपने में बता दिया कि वो उद्धार करता होगा उसका नाम भी तो यहोश्वा रखना क्यों कि वह अपने लोगों का उनके पापों से उद्धार करेगा बहुत सपष्ट रीती से ये बात परमेश्वर के स्टेट्मेंट में आई उसके बाद में यूसुफ के उपर प्रगट कर दी गई लुकर अच्छी सूसमाचार के पहले अध्याय में आप ये पाएंगे कि मरियम को भी बताई गई पैंटी सवा बच्चन देखते हैं देखिए मरियम अपने घर में है और अचानक उसके सामने एक स्वर्गदूत आता है और उसको शालोम कहता है आनों दर जैतेरी और फिर उसके बाद में जब उसको कहता है कि देख तू गर्बवती होगी और तेरे एक पुत्र उत्पन होगा तू उसका नामी शुरखना यहां पर मरियम इस बात से नहीं चौक रही है कि हाई इसको कैसे मालूम पड़ गए परंदू इस बात से चौक गई और उसने प्रशन खड़ा कर दी स्वर्गदूत के सामने यह कैसे हो सकता है आप यह बात कैसे कह रहे हैं मैंने या मुझे कभी किसी पुरुषन हात नहीं लगाया और तब परमेश्वर का यह स्वर्गदूत भी उसे बहुत सपष्ट कहता है उसको आदर देता है और वो बताता है नहीं मरियम तु पवित्र है जब वो कहती है यह कैसे होगा स्वर्गदूत कहता है पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा और परम्प्रधान की सामर तुझ पर च्छाया करेगी इसलिए वहाँ पवित्र जो उत्पन होने वाला है परमेश्वर का पुत्र कहलाएगा यहाँ पर हम देखते हैं कि मरियम को भी बहुत डारेक्ली स्पष्ट बता दिया गया था कि यह संतान जो हो रही है यह पवित्र आत्मा के द्वारा तेरे गर्भ में आया है प्रभु येश्व उत्धार करता अब यहाँ तो मरियम को एक और शब बताया गया परमेश्वर क पुत्र परमेश्वर का पुत्र यह परमेश्वर ने तुझे इस रीती से चुना है तो हम यह बात देखते हैं कि मरियम पर परमेश्वर का आत्मा आह करके ठहरता है मेरे साथ में निकालिएगा उत्पत्ति की पुस्तक और उसका पहला ही अध्याय और इस पहले अध्याय म इस पर परमेश्वर का आत्मा उस जल के उपर मंडराता था। थोड़ी देर पहले हम लोगों ने गीत गाया कि आत्मा मंडराता। और उसके बाद जितने भी स्टेंजा हैं हम देख रहते हैं उसमें किसी में जाना रही है। किसी के जीवन में कुछ अच्छा हो रहा है। वो जो कभी बोल नहीं सकता था वो बोलने लगा जो सुनने लगा वो जो मरा पड़ा था वो जाग उठता है। और ये सब क्यों हो रहा है क्योंकि आत्मा मंदराता पिंतकुस के दिन भी इसी तरीके से आत्मा मंदराता और वह सारिक पर आकर के ठेर जाता और वह जो मरे हुए से थे वह जो डरे हुए से थे वह अचानक निडर हो जाते हैं और जीवित हो जाते हैं और परमेश्व के काम म कुछ भी नहीं है उसमें और सुनसान भी है लेकिन आपको मालूम है ये उत्पती का पहला अध्याए छटवे वचन्दे समापत हो जाता है सात्में दिन का वर्णन दूसरे अध्याए में मिलता है परमेश्व ने सारी चीजों को बड़े सुन्दर तरीके सरेंच किया है हाला कि जब तोरा लिखा गया था उस समय चैप्टर्ज एंड वर्सिस नहीं थे एक बार लिखना शुरू कर दिया तो लिखते गए लिखते गए लिखते गए लिखते गए और पूरे पचास अध्याए जो आज हम देखते हैं वो एक मानो सिंगल पैरा में नजर आते हैं और प्राणी हैं सब व्यवस्थित हैं और तो और लिखा है पहले सुनसान थी लेकिन आब भरी है और जो खाली जगए उसके लिए परमेश्वर ने उनको आशिश दी भर जाओ सुनसान थी भरी हुई बेडॉल थी अब आकार है लेकिन बीच में क्या लिखा है परमेश्वर का आत्मा मनराता इसका मतलब यह है कि परमेश्वर का आत्मा जो है वो जीवन लेकर के आता है वो जीवन उत्पन्न करता है और वो बेडॉल को एक आकार देता है बड़िया डील डॉल देता है प्रभू येशु के लिए भी यही शर्द इस्तमाल किये के लूका के दूसरे अध्याय में कि प्रभू येशु डील डॉल में और परमेश और अमनिश के अनुगरह में येगा और आप लोग बाइबल निकाल करके और जिनके पास बाइबल नहीं है प्लीज स्क्रीन पर वच्णों को पढ़ सकते हैं और यहुवा परमेश्वन ने आदम को भूमी की मिट्टी से रचा संडी स्कूल की क्लासस में हम लोग ऐसी बताते हैं कि मिट्टी लेकर के ऐसे उसमें से आकार बना दिया जैसे कि मानो एक मनुष्य का आकार हो और एक मूर्ती जैसा आकार नजर आ रहा था लेकिन उसके बाद में लिखा है और उसके नथनों में जीवन का श्वांस फूंक दिया इस इस शब्द के लिए दूसरे ट्रांसलेशन बताते हैं कि परमेश्वर ने अपना आत्मा डाल दिया और आदम जीवता प्राणी बन गया जब तक परमेश्वर ने आत्मा हमारे अंदर नहीं डाला तब तक हमें प्राण नहीं थे और सबोब देशा की पुस्तर य प्राण देने के लिए भी या मानव जाती के अंदर जो उसने दिया वो अपना श्वास था जो जो उसके अंदर चल रहा था परमेश्वर के अंदर और उसने मानव जुक करके उस मिट्टी के आकार पर फूंक दिया उसके नथनों में फूंक दिया ताकि वो नथनों से भी वो श्वास चलती रहे और परमेश्वर का आत्मा उसके अंदर जीवन को देता रहे तो परमेश्वर का आत्मा अपने basic character में creation of life रखता है यहने प्राण की या जीवन की उत्पत्ती को रखता है इस बात को ध्यान में रखें पवित्रा आत्मा का पहला या मूल कारी क्या है कि वो उत्पन करता है और क्या उत्पन करता है जीवन उत्पन करता है यहना रचिसू समाचार और उसके छटमे अध्याए में आएंगे यहना रचिसू समाचार के छटमे अध्याए और उसके 63 बचन में देखते है छटमा ध्याय 63 बचन आत्मा तो जीवन दायक है शरीर से कुछ लाब नहीं जो बाते मैंने तुम से कही है वे आत्मा है और जीवन भी है बाइबल में कभी-कभी ऐसे शब्दों को पढ़ने के बाद कुछ लोग कहते हैं बड़े ड्रा आये हैं नहीं समझ में आ रहे है अब आस्तों में ये पूरा छटमा ध्याय साथ में पढ़ेंगे तब कहीं जाकर के आखरी के इन शब्दों को पकड़ पाएंगे छटमा ध्याय आरम होता है रोटी से एक बहुत बड़ा अश्रकर्म हुआ बहुत बड़ी संख्या में लोग वहाँ पर थे और मैं अंदाज लगाता हूँ पांच हजार पूरिश थे तो दस से पंद्रह हजार भी लोग हो सकते हैं कुल मिला के बच्चों को मिला करके बहु मिलते रहेगा रोज फिर इसके बाद में जीवन की रोटी वाला सेक्शन आता है यदि पच्चीस वचन के आगे देखें तो जहां पर प्रभु येशु बता रहे हैं कि जीवन की रोटी मैं हूँ और फिर उसके बाद में अपनी देह के बारे में रोटी और अपने लहु क जाते देखोगे तो क्या होगा तो प्रभु येशु ने आगे की बात को भी बता दिया लेकिन देखिए एक मुख्य वाक्य कह रहा है आत्मा तो जीवन दायक है मनुश्य किस पर मन लगा है हम लोग रोच की रोटी पर बहुत मन लगाते हैं सुबह उठते साथ ही हम लोग सो कहता हूं वे आत्मा हैं अब यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा विशेश कर के वे लोग जो परमेश्वर से पवित्र आत्मा मांगते रहते मांगते रहते और बड़े उदास हैं कि अभी तक मिला नहीं प्रभु येशु क्या कह रहे हैं जो बातें मैं तुमसे कह रहा हूं वे आत्मा है, अब पवित्रा आत्मा से भरे जाने का, परमेश्वर की आत्मा से भरे जाने का सबसर सरल तरीका बता रहा हूं, प्रभु येश्व के कहे गए वचनों से अपने आपको भरते जाओ, और जब प्रभु येश्व के वचनों से भरते जाएंगे, तो येश्व के हम अपने आपको परमेश्वर की आत्मा से भर रहे हैं और वहाँ पर लिखा है यह आत्मा भी है और जीवन भी है इसी में एक और वचन मैं आपके सामने रखता हूँ ठावन वचन जो रोटी स्वर्ग से उत्री यही है उस रोटी के समान नहीं जो बाब दादाओं ने खाया और मर गए जो कोई यह रोटी खाएगा वह सरवधा जिवित रहेगा प्रभू येश्व की देह को येश्व की देह को और वे बड़े आननद से बाहर निकलते और क्या बुलते मेरे पात धुल गये और मैं उन लोगों को बताता हूँ कि प्रभु वोजन लेने से पापों की ख्षमा नहीं होती है यदि ऐसा विचार है तो उसको निकाल दीजिए हम प्रभु येश्यू मसी उद्धार करता है और वो हमारे प्राणों को अपने प्राणों के वज़ में लगा लिए उसने प्राण दे दिया बनिदान दे दिया और मेरे पापों को ख्षमा करने के लिए किया इस बात के स्मरणार्थ हम लोग प्रभु वोजन ग्रहन करते हैं और यहाँ पर प्रभु येश्यू यही बता रहे हैं हमको जो रोटी स्वर्ग से उत्री है वो मैं ही हूँ अर्थात वचन की रोटी वो सरवदा जीवित रहेगा यौनर अरचिसू समाचार के साथमे अध्याय में देखिएगा 37 और 38 में और भी जादा सपष्ट कर दिया गया है छटमे अध्याय को पर्व के अंतिम दिन यहाँ पर आपको मालू में प्रभु येशू जोपडियों के पर्व में आय हुए है अंतिम दिन जो मुख्य दिन था सेलिब्रेशन जो होता है एक एक दिन बढ़ता गया और लास्ट डे बड़ा फाइनल डे और बड़ा मुख्य दिन था उस दिन परभु येशू खड़े हुए एक एक शप्ते गौर करिएगा पर्व का मुख्य दिन उसके बाद में लिखा येशू खड़े होते हैं और पुकार के कहते हैं बड़ी भीड है वहाँ पर पर्व में बहुत भीड लग जाती थी और वे पुकार के कहते हैं यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए और पिये। 38 वचन देखिए उस प्रशन को आपके मन से निकाल लेगा उस उत्तर में है जो मुझ पर विश्वास करेगा जैसा पवित्र शास्त्रे में आया है उसके हृदय में से जीवन के जल की नदियां बैह निकलेगी। प्रवु येश्व की बातों को सुनना है, बातों को ग्रहन करना है, उस पर विश्वास करना है और जब हम ऐसा करते हैं, येश्व ने कहा उसके हृदय में से हृदय से मतलब है कि जान है हमारी, यहां हम लोगों का मानों हाट बीट होता है सारे शरीर में खून बहले के लिए, यहां पर परमेश्व ने हृदय दिया है हृदय में से जीवन के जल की नदियां बहेगी। जो पवित्रात्मा से देधारी हुआ, वो पवित्रात्मा का वो गुण उसमें है और वही प्रभु येश्व के मूँ के निकले शब्द है, जो वच्चन कहलाते हैं, जो वच्चन देधारी हुआ, क्योंकि यह वच्चन परमेश्वर है अब कहता है, ये वही बात है, जो तुम्हारे अंदर जब आ जाएगा, तो तुम्हारे अंदर से जीवन जल की नदियां बहे निकलेगी। अब जब जीवन जल की नदियां हम में से बहे रही हैं, तो समझ जाईए कि हम में भी स्वयम जीवन आ जाता है। जीवनजल की नदी का वरणन आया है, यशयान की पुस्तक और उसके 32 में अध्याय को देखें, यशयान अभी की पुस्तक, चाप्टर नम्बर 32, और इसके 15 में लिखा हुआ है, जब तक आत्मा उपर से, उपर से, आत्मा मंदर आता, उपर से, मंदीर का परदा फटता है, उपर से, यहां पर हम लोग देखते हैं, जब तक आत्मा उपर से हम पर उंडेला न जाए, उंडेल ना, योवेल नभी की पुस्तक के दूसरे अध्याय में पढ़िए छिड़कने की बात नहीं आई उंडेलने की बात आई भर पूरी से देने की बात आई जब तक आत्मा उपर से हम पर उंडेला ना जाए और जंगल जंगल मतलब वीरान मतलब सूखाक शेत्र मैं फिर एक बार बता दूँ भारत देश के जंगल हरी आले भरी हो सकते हैं लेकिन जिन जंगलों का वर्नन ये कर रहा है वो सूखे विरान मरुस्तले वाली जगा है और लिखा है जब आत्मा उपर से हम पर उंडेला नहीं जाए तब तक और जंगल फलदायक बारी जब तक गिनी जाए यानि परमेश्वर का आत्मा ऐसी भरपूरी से जीवन प्रदान करता है परमेश्वर उपर से जल को उंडेलता है जीवन को उंडेलता है और उसमें क्याक्षंता है देखिए जो मरुस्तल है जो रेगिस्तान है और जहां पर कोई उमीद नहीं जीवन की जहां नजर जारी रेत ही रेत नजर आती है और परमेशर का वचन कहता है कि वहाँ पर क्या होगा वहाँ पर हरियाली आ जाएगी और फिर एक बगीचा बन जाएगा और फिर उसके बाद में हरा भरा जंगल बन जाएगा उसमें कौन रहेगा तब उस जंगल में नियाए बसेगा औ और उसमें फलदायक बारी में धारमिकता निवास करेगी। तो इस तस्वीर का क्या मतलब है बहुत स्पष्ट रीती से परमेश्वर के वच्षनों में पुराने नियम में ही लिग गया है। देने वाला जो गुण है और क्रियेट करने वाला जो गुण है वो आजा आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। यही जिकेल की पुस्तक को निकालिएगा 37 वाद देया है। चाप्टर 37 एजिकेल आप में बहुत से लोग मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि आपको मालूम है कि मैं क्या कहने जा रहा हूँ। इस चाप्टर की हेडिंग है सूखी हड्डियों की तरही। तब यहुआ का आत्मा मुझ पर आया और मुझ में अपना आत्मा समवा करके बाहर लेकर के गया। मुझे तरही के बीच में खड़ा कर दिया और उस तरही में हड्डियां भरी है। औ तब उसने मुझको उनके चारों और घुमाया और तराई की तह तक बहुत सी हड्डियां थी और वे बहुत सूखी हुई थी। कुछ लोगों का कहना है किसी को हार्ट अटेक अगर आ जाता है और आप जल्दी से उसका ट्रीटमेंट दो मिनट तीन मिनट के अंदर कर देते हैं रिवाइब कर सकते हैं रिसस्टिकेट करते हैं तो उसको फिर से हार्ट चलने लग जाता है। थोड़ी डीले हो गई है तो वो जीवन देता है और कुछ नहीं में से भी उत्पन कर लेता है और यहां पर लिखा है मैंने बहुत सारी हड़ीयां देखी हड़ीयां और वो भी कैसी हड़ीयां सूखी हड़ीयां पता नहीं बरसों से पड़ी हुई ऐसी सूखी हड़ीयां वहां पर है बहुत सूखी हु यानि मनुष्य के हिसाफ से नहीं हो सकता है लेकिन परमेश्वर पिता आप ही जानते हैं तो वो कहता है इन हड्डियों से भविश्यवानी करके कहें कि हे सूखी हड्डियों यहुवा का वचन सुनो एक दिन इसी प्रकार से कबरस्तान में जमीन के नीचे गाड़े गए हमारे प्रियजन कुछ दिन शायद दस दिन पुराने हो कुछ एक साल कुछ पचास साल कुछ और भी लंबे समय के लेकिन उन सूखी हड्डियों के लिए परमेश्वर की वानी ऐसी होगी परमेश्वर का वचन सुनो मनुश्य की समझ के बाहर है ये वाली बात लेकिन बाइबल में ये बात दर्ज की गई है और जिस ट्यून पर आगे बढ़ रही है आप अंदाज लगाई है कि उस दिन क्या होने वाला है हे सूखी हड्डियों यहुआ का वचन सुनो परमेश्वर यहुआ तुम हड्डियों से यों कहता है तुम हड्डियों से कह रहा है देखो मैं आप तुम में सांस समवाऊंगा तुम जी उठोगे तुमारी नसे उप जाकर मास चड़ाऊंगा तुम को चमड़े से ढापूंगा फिर तुम में सांस समवाऊंगा उत पत्ती के आपने दूसरे द्याय में पढ़ लिया था सांस समवाऊंगा और तुम जी जाओगे और तुम जान लोगे कि मैं यहुवा हूं और जब यह बोल करके बताते हैं तो लिखा है साथ वचन के आगे लिखा है इस आगया के अनुसार मैं भविश्यवानी करने लगा परमेश्वर की बहुत सारी बाते हैं बहुत सारी आगया हैं बहुत सारे हम लोगों के पास में परमेश्वर के मानों निवेदन है जो हमसे कह रहा है ये करो ये करो ये करो और जो नहीं करते वो इस आशेर कर्म से वंचित रह जाते हैं परन्तु जो इस असंबाव भात के सामने भी यह कहते कि प्रभुजी असंबाव है लेकिन आप बोलते हैं इसलिए करूँगा शिमान पतरस ने कहा नहीं आने वाली मच्टी पर तू बोल रहा है प्रभुजी इसलिए मैं डालूँगा इसलिए वासंबाव भात को भी करते हैं तो इसने लिखा इस आग्या के अनुसार मैंने भविश्यवानी कर दिया और जब मैं भविश्यवानी कर ही रहा था अभी बोलना ही शूरू किया यह परमेश्वर का वच्चन है सामर्च से भरा हुआ वच्चन है जो उसने मुझे दिया वचन मैंने पहली बताया येश्व ने का वचन याने क्या वचन याने परमेश्वर का आत्मा जब हम परमेश्वर का वचन बोलते हैं तो परमेश्वर का आत्मा बहता है और वो जीवन उत्पन्न करता है आप अपने उन मित्रों को याद करिए जिनोंने अभी तक मुझ खुलने के कारण और बाईबल बताती है हरकत होती है क्या होता है जब वो भविश्वानी करी रहा था तो आहट सुनाई दी खाड़ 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 सुनाई दिया एक क्या हो रहा है तो बोले हड़ियां हिल रही है ऐसा लगा भूडोल हो गया क्योंकि सारी तराई में हड़ियां ही हड़ियां थी, अब वो हरकत के कारण इकठी होने लगी, वो हड़ियां हड़ियों से जुड़ने लगी, और फिर मानो एक स्केलेटन बनके तयार हो गया, फिर उसके बाद में आप पढ़ें आगे, नसे उत्पन्न हो गई, बाद में मास चड़ गया, और उसके उपर चमडे से वो ढब जाते हैं, परन्तू, एक चीज की कमी रह गई, और वो है परमेश्वर का प्रान उत्पन करने वाला आत्मा, वहाँ पर शब्द है स्वांस, प्रभु येश्व भी अपने शिश्वों के उपर एक बार फूंकते हैं, और सांस नहीं थी, तब उसने मुझसे का, हे मनुश्य के संतान, अब तू सांस से भविश्यवानी कर, अब तू सांस से बोल, अब तू स्वांस से प्रार्थ न कर, और तू ऐसा बोलना कि, हे श्वांस, चारों दिशाओं से आ करके इन में समा जाओ, उसकी इस आग्या के और एक बहुत बड़ी सेना तयार हो गई, सेनाओं का यहुवा, यहुवा परमेश्वर जो सेनाओं का यहुवा है, सेना खड़ी हो गई, कहां से खड़ी हो गई, हड्डियों में से खड़ी हो गई, तो पहला दृष्य क्या था, सूखी हड्डियों का धेर था, और दूसर किया देखते हैं इसी दृष्षे का परिवर्वतन क्या हुआ वहाँ पर सैन he से nied खड़ी हो गई परमेश्वर की सेंध खड़ी हो गई और दो B क्या हरकत हुई है क्थडियों का जुड़्ड-ब игр मांस कचड़ना नसों कचड़ना क्या क्या ये सब होने के बाद भी लिखा है कोई फायदा नहीं मरे पड़े थे लेकिन जब परमेशवर का आत्मा उनमें फूंका गया परमेशवर का श्वास उनमें डाल दिया गया तब वे खड़े हो गए तो मेरे जीवन में मैं हरकत देखता हूँ हड़ियों का हड़ियों से जुड़ना देखता हूँ मैं बाइबल पढ़ता हूँ तो मेरे बहुत अच्छा लगता है और जब मैं घुड़नों पर आकर के प्रात्ना करता हूँ तो बहुत अच्छा लगता है जब मैं किसी को जाकर के बचन सुनाता हूं तो बड़ अच्छा लगता है ये सब क्या है? ये हड्डियों से जड़ना हो गया ये ये नसों का चड़ना हो गया मास का चड़ना हो गया सब कुछ मानो मनुश्य का रूप लेकिन एक खास बात अभी भी चूट गई और वो है परमेश्वर का आत्मा बहुत सारे प्रियेजन विशेश करके जवान लोग मुझसे पूछते हैं कि हम लोग अपनी जवानी की दिनों में स्ट्रगल करते हैं और पाप से लड़ने के लिए कोशिश करते हैं तो अंकल हमें कोई ऐसा तरीका बताईए कि हम पाप के उपर जय प्राप्त कर सकें रभू येश्व से भी एक बार एक जनने ऐसे ही पूझा तस्वर के राजजम प्रवेश करने के लिए क्या करूँ परमेश्वर का आत्मा जब हमें आता है तो केवल पाप का बंदन नहीं तोड़ता मैं बच्छन बताऊंगा आपको एक परन्तु पाप का जो असर है पाप की जो ताकत है उसको भी नाश करता है जब जब प्रलुबन आएंगे तो सामने हम बड़े सीना तान के खड़े हो सकते है उसका सामना कर सकते है तो यहाँ पर हमने यहिजिकेल की पुस्तक में देखे कि जो एकदम कमजोर थे जो मरे हुए थे जो सूखे हुए थे जिन से कोई उमीद नहीं थी परमेश्वर का आत्मा उनके अंदर जीवन भर देता है उत्पन कर देता है उत्पन करने वाला जीवन यहिजिकेल के ही 36 में अध्याय में एक अध्याय पहले आईए मैं 25 बचन से छिड़क पढ़ता हूँ परमेश्वर योवयों कहता है मैं तुम पर शुद्ध जल छिड़कूंगा यह शुद्ध जल क्या है देखिए और तुम उससे शुद्ध हो जाओगे और मैं तुमको त चेंज करना चाहता हूं हम लोग अपने आपको चेंज नहीं कर सकते बाइबल बताती है परमेश्वर करता है परमेश्वर हमारे अंदर एक नया मन देता है मैं तुमको एक नया मन दूंगा और तुम्हारे भीतर नई आत्मा उत्पन्न करूंगा दाउद भी अपने भज़ दमन उत्पन कर और तेरी आत्म मुझे नए सिरे से प्रदान कर नया मन दूंगा तुम्हारे भीतर नई आत्मा उत्पन करूंगा और तुम्हारी देह में से पत्थर का हृदय निकाल कर तुमको मास का हरिदे दूंगा 27 वचन भी पढ़ लेते हैं मैं अपना आत्मा तुम्हारे भीतर दे कर देखिए शब्द पर गौर करना परमेश्वर अपना आत्मा परमेश्वर का आत्मा मनुश्यों को मिलता है मैं अपना आत्मा तुम्हारे भीतर दे कर पहला कुरंती तीसरा द्या सोलाव चंद तुम्हारी देह मंदिर है और उसके अंदर आत्मा निवास करता है क्या तुमको ये बात नहीं मालूँ Don't you know that? मैं अपना आत्मा तुम्हारे भीतर देकर ऐसा करूँगा कि तुम मेरी विधियों पर चलोगे for the people who struggle to walk in the way of the Lord जो लोग बड़ा संघर्ष कर रहे हैं कि परमेश्वर को पकड़ के कैसे चले धार्मिक्ता में कैसे चले और शुद्ध जीवन कैसे बताएं जीवन जीए परमेश्वर का वच्छन कहता है जब मैं अपना आत्मा तुम्हारे भीतर देकर ऐसा करूँगा परमपण के साथ में हम अपना जीएन प्रभू के हाथों में दे दे अपने इस दे को वो धोएगा वो शुद्ध करेगा शुद्ध जल से वो पहले शुद्ध करेगा उसके बाद में अपना आत्मा हम में समवाएगा और पिर इसके बाद हमनए हो जाएंगे नएम बान वाली स्वाद्या है और उसके आरम के वचन देखते हैं दूसरा और तीसरे वचन में देखिए लिखा है तेरा करता यहोवा जो तुझे गर्ब ही से बनाता आया केवल प्रभु ये शुवी नहीं है जिसके मरियम के गर्ब में आने से पहले पवित्रा आत्म उसको रच्टा है बनाता है तैयार करता है फॉर्म करता है लेकिन यही वचन मेरे लिखा है यही वचन आपके लिखा है कि तेरा करता यहोवा जो तुझे गर्ब ही से बनाता आया और तेरी सहायता करेगा यहाँ पर past tense, present tense और future tense यहने परमेश्वर लगातार हमारे साथ Emmanuel गर्ब में वो हमें तयार कर रहा है और बनाता आया मतलब उसका process of forming अभी भी चल रहा है everyday he is renewing us प्रति दिन मुझको बनाता जा रहा है और यह बनाने की बात गर्ब हवस्ता से शुरू हो गई मेरे जनम के नौब मेहने पहले से यह बात शुरू हो गई और परमेश्वर मुझको बनाता आया बनाता आया और बाद में भी लिखा है मेरी सहायता करेगा इसलिए मुझको डरने की जरूरत नहीं है बचन में लिखा है परमेशवर कहता है मत डर परमेशवर का बड़ा प्रिये वाक्या है प्रभू येश्वभी अपने जिश्यों के साथ में कई बार मिले तो यहीं से conversation स्टार्ट किया मत डर जब परमेशवर के स्वर्ग दूद भी आ करके जल और सूखी भूमी पर धाराएं बहाऊंगा। मैं तेरे वन्ष पर अपनी आत्मा और तेरे संतान पर अपनी आशिश उंडे लूँगा। पर दो नया पन। पुरानी बाते सब खतम करके नया करता है। देखा गर्ब से बनाता हुआ आया लेकिन अब पता लग रहा है कि गर्ब में आने से पहले भी परमेश्वर मेरे परचित लगाया, मेरे उपर ध्यान किया, मनुश्यों तो मुझको मेरे जनम के दिन से जानते हैं और आजकल के डॉक्टर्स अपनी टेकनिक के कारण मेरे जनम मेरे रचने से पहले ही मैंने तुछ पर चित लगाया, उत्पन होने से पहले मैंने तेरा अभी शेक किया, मैंने तेरे जातियों का भईश्य वक्ता ठेराया, और हम देखते हैं कि वो डर जाता है, बोलता है प्रभु जी, मैं कुछ नहीं बोल सकता, परमेश्वर उसको डा जाने के लिए मैं तेरे साथ हूँ, नौवे वच्चन में गौर करियेगा कि परमिश्वर इर्मिया से, एक एक डरे हुए बालक से, एक जवान से क्या कह रहा है, तब यहुवा ने हांत बढ़ा कर मेरे मूँ को छू लिया, और यहुवा ने कहा कि देख मैंने अपने वच् हमने आरम में देखा, पुराने नियम में देखा, नए नियम में, सुसमा चार में देखा, कि जो वच्चन है, वही वास्तव में आत्मा है, तो परमेश्वर इस इस डर्पोक किसम के जिर्माया को अपने वच्चन से भर देते हैं, अपनी आत्मा से भर देते हैं, और उसके बनाने या उन्हें रोपने के लिए इतना अधिकार एक डरपोक से बच्चे को मिल गया परमेश्वर जब अपना आत्मा हमें प्रदान करता है बिल्कुल इसी तरीके से एक असमंजस में पड़े हुए विक्ति को हम देखते हैं यहुना के तीसरे अध्याय में जहां पर प्र एक लिए पैसेज ले लेना जरूरी है लेकिन मैं अब अब अंदाज लगा रहा हूं कि आप इस बात को समझते आ रहे हैं तीसरे अध्याय के छटे वजजन में लिखा है जो अपने शरीर के लिए बोता है वह शरीर के द्वारा विनाश की कटनी काटेगा परंतु जो आत् के द्वारा अनंत जीवन की कटनी काटेगा जहां पर परमिश्वर का आत्मा आता है वहां पर जीवन आता है वहां पर कितना भी सुखा होगा वहां कितनी भी निराशा होगी लेकिन जब पवित्र आत्मा आता है तो वह हम लोगों के लिए जीवन को लेकर के आता है मेरे सा कुछ जो कुछ बोता है वही काटेगा आज हम किस तरीके से अपना जीवन जी रहे हैं बिता रहे हैं हम क्या बो रहे हैं आठ्वा वच्छन कहता है जो अपने शरीर के लिए बोता है वो शरीर के द्वारा काटेगा बोलना था पर कहता है विनाश की कटनी काटेगा विनाश जीवन की कटनी को काटेगा तो परमेश्वर का वचन आत्मा के चलाय चलने वालों के लिए बहुत स्पष्ट कह रहा है परमेश्वर का वचन आज के जीवन को पवित्र आत्मा के हाथ में देख करके चलने वालों के लिए कहता है प्रभु येशु की तरह हमारा जीवन हो, सभा हो, बाते हो, हरकत हो, सामर्त हो, आश्चर कर्म हो, प्रेम हो, दया हो, सारी बातें बिल्कुल वैसी ही जैसे येशु में होती है, क्योंकि हम भी परमेश्वर की संतान होते हैं, और ये कब संभव होता है, जब हमारा जनम हो, न जब नया जनम को समझाने की बात आई तब परमेश्व ने आत्मा से जनम ले निकले का, मेरे मित्रो जब हम अपने प्रिरितों के विश्वास को बोलते हैं, तो हम ये कहते ज़रूर हैं कि येश्व पर विश्वास करता हूँ जो पवित्रा आत्मा के द्वारा देधारी हुआ लेकिन ऐसा बोल करके हम आँ उठा करके येशु को किसी शेल्फ के उपर सजा के मत रख दीजिए प्रभु येशु का पवित्र आत्मा के द्वारा देधारन करके यहां पर आना एक ट्रांसफॉर्मेशन था परमेश्वर उसी आत्मा के द्वारा मेरा जीते जी ट्रांसफॉर्मेशन करता है सामरीस्त्री का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ जक्कई का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ निकोदेवस का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ आज मेरा भी हो जब हम इस प्रकार की बात को अपनी जबान स्यंगिकार करते हैं बोलते हैं परमेश्वर की बातें बोलते हैं परमेश्वर की बातें सुनते हैं परमेश्वर का आत्म हम में हरकत को ले करके आता है एक और वच्चन निकालिएगा रूमियों की पुस्तक और उसके आठ्वे अध्याय में और उसके आरम के दो वच्चन देखते हैं अतहा अब जो मसी इश्चु में हैं उन पर धंड की आग्या नहीं है पूर्ण विराम और बहुत से लोग इतना वच्चन करके बड़े आराम से टिक जाते हैं कि आरे वा हम तो बजगे क्यों बजगे हम चर्च जाते हैं तो हमने येश्चु के बारे में सुना है तो हमने ये पहला वच्चन अभी और भी है और उसमें ब्रैकेट में वहां लिखा हुआ है और वो शब्द शुरू होता है वाक्य शुरू होता है क्यों की से इसका मतलब उपर का जो सेंटेंस है इट इस वेरी मच डिपेंडेंट अन दे सेकेंड पार्ट दूसरे बात पर निर्भर कर अब बोलिए मुझ पर दंड की आग्या नहीं यानि इस वच्चन को वास्तों में ऐसे लिखना था कि अब जो मसी इशु में होकर शरीर के अनुसार नहीं परंतु आत्मा के अनुसार चलते हैं उन पर दंड की आग्या नहीं है प्रभु येशु का जी उठना क्यों हुआ पवित्रा आत्मा के द्वारा हुआ जनम भी पनुरुत्थान भी और उठा लिया जाना भी और वच्चन कहता है वही आत्मा जिसने येशु को मरे हुँ में से जिलाया तुम्हारी मरनहार देह को भी एक दिन फेर से जिलाएगा वही वही पवित्रा आत्मा जिसके कारण येशु देधारन करते हैं वही पवित्रा आत्मा हमें दंड के उस पार ले करके जाएगा जीवन में प्रवेश कराएगा अनंत काल के जीवन में हम लोगों को प्रवेश कराएगा दूसरा वचन भी पढ़ लेते हैं क्योंकि अपने आपको बंधन में पाया, जो विवस्था की बात थे, जिसमें मैंने आपको बंधन में पाया, आज मैं इस जीवन की आत्मा, परमेश्वर की आत्मा, वो मुझको येश्यू के कारण उसमें से आज़ाद कर देती है। स्वर्ग का जो दृष्य है, मैं परमेश्वर पिता को देख रहा हूँ, और दाही ने हाथ पे लिखाया है, परमेश्वर पुत्र को देख रहा हूँ, अब आप बताईए परमेश्वर आत्मा कहां पर है। यहना को स्वर्ग घुमाया है, उसने कहा है देख, देख, क्या देख, बिल्लोर कीसी, एकदम शुद्ध, स्पोटलेस, कोई गंदगी नहीं, एकदम शुद्ध, पवित्र, जलकती हुई, जीवन के जलकी नदी, देखें जीवन के जलकी नदी हमारे हिरदय से खुटने की बात हुटी है, यह जीवन के जलकी नदी कब फुटेगी, जब हम येश्व का दिया हुआ पी लेते हैं, येश्व में क्या दे रहे हैं, वचन दे रहे हैं, येश्व में क्या दे रहे हैं, आत्मा दे रहे हैं, जीवन जलकी नदी को दिखाया, जो परमेश्वर और मेमने क सिहासन से निकली है प्रभू येशु ने कहा मेरा पिता के पास में जाना बहुत जरूरी है क्योंकि मैं पिता के पास जाऊंगा और तुम्हारे लिए बिंती करूगा और पिता से तुम्हारे लिए पवित्रात्मा को दूँगा और वो मेरी बातों में से लेकर के तुम्हें सिखाएगा और वो मेरी ही महिमा करेगा इसका मतलब है परमेश्वर और मेमने के सिहासन से निकलती है और कहां जा रही है देखिए उस नगर के सड़क के बीचो बीच बहती है क्या यह नदी का अनुभाव हम आज कर रहे हैं क्योंकि स्वर्ग का राज्य बाइबल कहती है आज है यहीं है और परमेश्वर ने अपने वाइदे क्यानुसार और इन दिनों में मैं अपना आत्मा उंडेलूंगा पानी उंडेला जाता है नहीं तरल पदार्त उंडेला जाता है जल उंडेला जाता है जीवन का जल उंडेला जा रहा है और वो बीच से बह रहा है सारा सूखापन खतम हो जाए प्रभु येशु का जो जन्म हुआ है वो पवित्र आत्मा के द्वारा देहधारी हुए उनका पूरा जीवन पवित्र आत्मा से भरा हुआ पवित्र जीवन उनके मृत्यू के समय में भी वे पवित्र पाए जा रहे है उनके पुनुरुथान और उनके पुनुरुथान के बाद के 40 दिन उनका उठा लिया जाना और यह भी कि वो फिर से वापस लेने को आते हैं बड़ा विश्वास योग्य यह पवित्र आत्मा का का प्रेमी परमेश्व पिता सर्व शक्तिमान प्यारे प्रभुजी हम आपको धन्यवाद देते हैं प्रभुजी कि आपके वच्चन के द्वारा फिर एक बार आपने हमें छुआ है आपके वच्चन जो हमें आते हैं जो हमारे कानों से सुनते हैं प्रभुजी आपका सामर्थी है और खाली नहीं जाता और बिना अपना कार्य की ये वापस भी नहीं पहुंचता प्रेमी पर मेश्व पिता आज हमने पवित्र आत्मा को एक नय तरीके से देखा है कि वो हमें परान को उत्पन करता है वो हमें एक नया पनुत्पन करता है वो पुराना सब कुछ धो देता है शुद्ध कर देता है हमें पवित्र कर देता है और नय जीवन को जीने की सामर्थ देता है सारी विवस्था के पाप के बंधनों को प्रभु जी तोड़ करके हम उस पर जैवन्त हो पाते हैं पवित्रात्मा के द्वारा पवित्रात्मा के द्वारा ही हमें जीवन का श्वास जो आपने भरा है प्रभू हमें चलता है और आपके दिन तक चलता भी रहेगा प्यारे प्रभू आपका वक्षन कहता है जो मुझ में से लेता है जो मुझ पर विश्वास करता है उसके अंदर से जीवन के जल की नदियां फूट निकलेगी हे प्रेमी परमेश्व पिता आज इस वचन को सुनने वाले प्रते एक प्रियजन को आप अपने इस जीवन जल की नदी से भर दीजिये प्रबू उन्डे लिए अपने इस जल को प्यारे परमेश्वर जो अपने जीवन को सुखा हुआ कह रहे हैं इस एक्षण प्यारे परमेश्वर आपका अद्भूत हांत बढ़ा करके उन पर अपना हांत रखिए जैसे आपने यर्मियास से कहा कि मद बोल कि तू कमजोर है मद बोल कि तू बच्चा है क्योंकि देख मैं तुझे चू लेता हूं मैं अपने वच्चन को तुझ में भरता हूं मैं अपनी श्वास को तुझ में भरता हूं मैं अपना हात्मा तुझ में भरता हूं तू अब उठ और बढ़न और परमेश्वर के राज्य के और उसके जीवन की बातों को दूसरों को बांटता फिर हे प्रेमी परमेश्वर पिता हमें से प्रतेग को प्रभु परमेश्वर आपके स्पर्ष की आउशकता है आपके श्वास की आउशकता है आपके प्रेम की आउशकता है आपके जीवन की आउशकता है आपकी नजरें दीजिये प्रभु आपके नजरों की दया दीजिये प्र है प्रेमी परमेश्यो पिता है पिश्वास को और बढ़ाया है हम आपके नम को उच्छा उठाते हैं फिर एक बार अपना जीवन हम प्रभु जी आपके हाथों में इसलिए देते हैं कि हमारे इस मंदिर में आपका डेरा हो जो आपकी इच्छा है प्रभु आपका आत्म हम में निवास करना चाहता है हमारी देह को प्रभु हम आपके हाथों में सौबते हैं सारी बातों के लिए धन्यवाद देते हुए हम इस प्रात्न को धार करता हमारे प्रभु ये शुमसी के नाम में मांगते हैं सुनो ग्रहन कर आमीन